Hey guys welcome to Devbhoomi Career Point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए एक नई सीरीज यहाँ पे शुरू की जा रही है। इसमें हम देखेंगे परीक्षावाणी जो हमारी किताब है उसके अध्यायवार जो हमको एमसीक्यूज दिए गए हैं इनको हम देखेंगे। देखिए मैंने पहले आपके लिए एक पूरी डिटेल में सीरीज शुरू की थी परीक्षावाणी महाकुंभ, उसी तर्ज पे हम देखेंगे अब परीक्षावाणी ज्ञान गंगा। ज्ञान गंगा के अंतर्गत हम डायरेक्ट एमसीक्यूज देखेंगे जो कि चैप्टर वाइज है परीक्षावाणी पुस्तक में। और इस ज्ञान गंगा में अगर आप डुबकी लगाएंगे तो मान के चलिए सफलता के किनारे तक तो मैं पहुंचा ही दूंगा आपको, ठीक है। बाकी आपकी मेहनत है भाई। और इससे आगे बढ़ने से पहले मैं बोलना चाहता हूँ, जिन लोगों ने अभी तक हमारी ये सीरीज नहीं देखी थी परीक्षावाणी महाकुंभ, पहले आप परीक्षावाणी महाकुंभ सीरीज को भी देख लें, पूरी उत्तराखंड उसमें कवर करवाई गई है। हमारे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है परीक्षावाणी महाकुंभ, देखिए इसमें 35 वीडियो मैंने आपको दी हुई है। इसमें हमारी परीक्षावाणी के चैप्टर वन से राज्य के प्रशासनिक और राजनीतिक ढांचे से लेकर जितने भी चैप्टर आते हैं उन सभी चैप्टरों को कवर करवाया गया है। तो बहुत स्पेशल ये सीरीज है। अगर आज तक आपने परीक्षावाणी पुस्तक नहीं भी पढ़ी है ना, आप इसको पढ़ेंगे और इसके साथ साथ जो ये आज से हम सीरीज शुरू कर रहे हैं उत्तराखंड ज्ञान गंगा, जो कि चैप्टर वाइज एमसीक्यू सीरीज है, इसको फॉलो करेंगे तो किसी भी एग्जाम में परीक्षावाणी से जो क्वेश्चन बनेगा आपका वो गलत नहीं होगा, ठीक है। बाकी तो देखिए अदर जो क्वेश्चन आते हैं वो बहुत सी किताबों से आते हैं, उत्तराखंड के उत्तराखंड के हिस्ट्री से क्वेश्चन बनते हैं और अदर किताबों से भी क्वेश्चन बनते हैं, वो हम उत्तराखंड जीके टेस्ट में कवर कर लेते हैं। बट यहाँ पे परीक्षावाणी पुस्तक के जितने भी महत्वपूर्ण एमसीक्यूज हैं उनको आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। ये परीक्षावाणी महाकुंभ अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो इसको देख लेना भैया, इसमें सभी चीजें, उत्तराखंड की सेंसस वेरी इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड के जिला दर्शन इसमें करवाए गए हैं, तेरह के तेरह जनपदों को कवर किया है। इसके साथ साथ जो अन्य टॉपिक है हमारे उत्तराखंड के जितने भी, सभी यहाँ पे क्लियर करवाए गए हैं इस महाकुंभ सीरीज में, ठीक है। और इसी तर्ज पे आज हमारी जो सीरीज शुरू हो रही है यह है उत्तराखंड परीक्षावाणी ज्ञान गंगा। इसमें केवल हम इन चैप्टर वाइज जो ये चैप्टर हमने करवाए थे पहले आपको, इसके अंतर्गत जो एमसीक्यूज बनते हैं उनको देखेंगे। तो आज है इसमें पार्ट वन, जिसमें हम देखेंगे उत्तराखंड के राजनीतिक एवं प्रशासनिक ढांचे से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यूज को, ठीक है। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन इसमें काफी इजी लगेंगे आपको, लेकिन ये एक रिवीजन क्लास है मान के चलो, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए, इनमें से उत्तराखंड का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो आप सभी को पता है उत्तराखंड का जो राजकीय पक्षी है इसका नाम है ऑप्शन सी मोनाल, ठीक है। कौन सा है राजकीय पक्षी? मोनाल है, ठीक है। तो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन सी मोनाल। अगला देखिए उत्तराखंड का राज्य पुष्प क्या है? तो उत्तराखंड का जो राज्य पुष्प है इसका नाम है ब्रह्मकमल, ऑप्शन सी हो जाएगा इसमें, ठीक है। देखिए इनके आपके वो भी पूछ लेता है, जैसे कि मोनाल का आपका जो वानस, मोनाल का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, ठीक है। तो सर मोनाल का साइंटिफिक नेम याद कर लेना, ऐसे ब्रह्म कमल का भी आप साइंटिफिक नेम याद कर लेना, बॉटनिकल नेम याद कर लेना, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
अगला क्वेश्चन है, देखिए अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य किस जनपद में स्थित है? तो अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य की लोकेशन है भाई, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी पिथौरागढ़, ठीक है। अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य कस्तूरी मृग के लिए फेमस है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासी में, 1986 में, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण सेशन यहाँ पे कर रहे हैं आप लोग, अच्छे से इस सेशन को देखिए, काफी महत्वपूर्ण एमसीक्यू है आपके लिए परीक्षा होने वाली। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य पक्षी मोनाल का प्रिय आहार क्या होता है? तो देखिए जो मोनाल पक्षी होता है ना, इसका जो फेवरेट फूड है वो होता है क्या? आलू। ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, आलू होता है इसका फेवरेट फूड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है उत्तराखंड में कांचुला खर्क क्या है? तो देखिए उत्तराखंड में जो कांचुला खर्क है ये क्या है, ठीक है। तो कांचुला खर्क हमारा कस्तूरी मृग संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र है, ठीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर, कस्तूरी मृग संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र, ठीक है। और ये कहाँ पे स्थित है? चमोली में स्थित है, ध्यान रखेंगे कांचुला खर्क। अगला क्वेश्चन है, राज्य पुष्प ब्रह्म कमल की उत्तराखंड में कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो ब्रह्म कमल की टोटल मिलती है यहाँ पे ट्वेंटी फोर वेराइटीज, ठीक है, चौबीस प्रजातियां। राज्य वृक्ष बुरांस में फूल लगने का समय कब होता है? तो फूल लगने का समय होता है बुरांस में फरवरी से अप्रैल, ऑप्शन ए हो जाएगा। बुरांस जो है ये राजकीय वृक्ष है, ठीक है, उत्तराखंड राज्य का। राज्य में कुल कितने जिले हैं? तो आपको पता है राज्य में तेरह जनपद हैं। तेरह जनपदों में से जो हमारे छह जनपद हैं ये कुमाऊं मंडल में आ जाते हैं और सात जनपद जो हैं ये गढ़वाल मंडल में आते हैं, ठीक है। दोनों मंडलों में भैया एक एक आयुक्त होता है, एक कुमाऊं आयुक्त बोलते हैं, कुमाऊं कमिश्नर, और एक हमारा गढ़वाल कमिश्नर होता है। इनके अंतर्गत जितने जनपदों में आईएएस ऑफिसर होते हैं, जिला अधिकारी होते हैं, इन्हीं को रिपोर्ट करते हैं, ठीक है। किस तिथि को राज्य का नाम उत्तरांचल से उत्तराखंड कर दिया गया था? तो उत्तरांचल से उत्तराखंड नाम हुआ राज्य का एक जनवरी 2007 से, ठीक है। ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे आप दसवां क्वेश्चन यहाँ पे हमारा शायद वो हो गया। क्वेश्चन ये होगा कि उत्तराखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो राज्य का गठन हुआ भाई नौ नवंबर 2000 को, ठीक है, ऑप्शन बी। निम्न में से कौन सी विधानसभा सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है? देखिए उत्तराखंड राज्य में जनजाति के लिए दो सीटें आरक्षित हैं और अनुसूचित जाति के लिए तेरह विधानसभा सीटें आरक्षित हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि जनजाति पूछा है, शेड्यूल ट्राइब, तो दिए गए विकल्पों में शेड्यूल ट्राइब के लिए जो हमारी रिजर्व सीट है वो है आपकी कौन सी सीट? चकराता सीट, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसमें, चकराता सीट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा एक उत्तरांचल उत्तराखंड का जिला नहीं है? नहीं है पूछ रहा है, तो इनमें से राज्य का जिला नहीं होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, रुड़की, ठीक है। रुड़की एक नगर है और ये जिला नहीं है, ठीक है, ये हरिद्वार जनपद में आता है। उत्तरांचल में एक ग्राम सभा द्वारा, उत्तरांचल में एक ग्राम सभा की स्थापना की जाती है, तो उत्तराखंड में जो ग्राम सभा की स्थापना होती है किसके तहत होती है? तो ये हमारी किसके तहत होती है? दिए गए आंसर के हिसाब से होगा राज्य सरकार, ठीक है। राज्य सरकार के अंतर्गत जो हमारे पंचायतें होती है, राज्यसभा का ही मतलब राज्य सूची का विषय होता है पंचायत का गठन, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
राज्य में वर्तमान में कितने नगर निगम है? तो वर्तमान में राज्य में नौ नगर निगम है, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका आंसर। और आपको पता है हाल में ही श्रीनगर को भी नगर निगम बना दिया गया था इकतीस दिसंबर 2021 को, ठीक है, इकतीस दिसंबर 2021 को श्रीनगर भी नगर निगम बन गया है। तो अब हमारे नगर निगमों की संख्या हो गई उत्तराखंड राज्य में नौ। उत्तराखंड के किसी नगर निगम का नगर प्रमुख किसके द्वारा चुना जाता है? तो नगर निगम का जो नगर प्रमुख होता है उत्तराखंड में, वो चुना जाता है स्थानीय जनता द्वारा, ठीक है। अब चुनाव होते हैं, आपने देखा ही होगा, नगर पालिका के भी चुनाव होते हैं, नगर पंचायत के भी चुनाव होते हैं और नगर निगम के भी चुनाव होते हैं, इसमें लोग वोट देते हैं, तो स्थानीय जनता यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर। उत्तराखंड राज्य की अस्थायी राजधानी के लिए स्थान चयन हेतु राज्य सरकार द्वारा बनाया गया आयोग कौन सा है? तो स्थायी राजधानी के लिए जो राज्य सरकार ने आयोग बनाया था उत्तराखंड की, ये था दीक्षित आयोग, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, दीक्षित आयोग। निम्न में से कौन सा उत्तराखंड का जिला नहीं है? फिर से नहीं है पूछ रहा है, देखिए तो दिए गए विकल्पों में उत्तराखंड का जिला नहीं है भैया, बिजनौर, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तरांचल राज्य में महिलाओं के लिए सभी श्रेणी की सेवाओं में कितने प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण का प्रावधान किया गया है? देखिए उत्तराखंड वीमन को आपका जो भी जनरल सीट्स होती हैं, जनरल कोटे में बोले तो वहां पे इनको दिया जाता है कितना, हॉरिजेंटल रिजर्वेशन आपका थर्टी परसेंट, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसमें, तीस प्रतिशत इनको आरक्षण है। अगला देखिए, उत्तराखंड विधानसभा से एक नामित सदस्य किया जाता है। देखिए यह प्रावधान समाप्त कर दिया गया एंग्लो इंडियन वाला, ठीक है, वैसे इसका आंसर था आंग्ल भारतीय समुदाय से, ध्यान रखेंगे। उत्तराखंड भारत का कौन से नंबर का राज्य है? तो उत्तराखंड भारत का बना भैया कौन से नंबर का राज्य? राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईसवां राज्य, ठीक है, ऑप्शन कहाँ गया भाई, सत्ताईसवां है ही नहीं इसमें, सत्ताईसवां नोट कर लो, उत्तराखंड भारत का सत्ताईसवां राज्य बना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड का जो हाईकोर्ट है कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड का उच्च न्यायालय स्थित है नैनीताल में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है नैनीताल, ठीक है। चलिए मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए आप लोग, उत्तराखंड उच्च न्यायालय के वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो कौन है, बताइए मुझे, मुख्य न्यायाधीश कौन है कमेंट बॉक्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य उच्च न्यायालय में अध्यक्ष सहित न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? ठीक है, तो देखिए राज्य उच्च न्यायालय में जो हमारा अध्यक्ष सहित न्यायाधीशों की संख्या है वो हो जाएगी आठ इसमें। ये कभी-कभी एक मतलब स्थिर नहीं रहता ये, ठीक है, वैसे तो एक बनाया गया लेकिन इसमें संख्या घटती बढ़ती रहती है, ये ध्यान रखना है, कभी पूरे नहीं हो पाते पद, कभी इसमें कम कर दिए जाते हैं, तो कुछ इस तरह से रहता है, ठीक है। तो अभी देखिए वर्तमान समय की बात करते हैं, तो वर्तमान समय में अध्यक्ष सहित न्यायाधीशों की संख्या हो जाएगी आठ इसमें, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों, जो ये क्वेश्चन है इसमें थोड़ा डाउट था, इसलिए मैंने इसको पोस्ट कर दिया था वीडियो को। इसमें जो राइट आंसर देखिए, जब हमारा उत्तराखंड राज्य गठन हुआ था उस समय न्यायाधीशों की कुल संख्या आठ रखी गई थी, ठीक है। उसके बाद इसमें संशोधन हुआ, फिर नौ की गई और वर्तमान समय में देखा जाए तो अध्यक्ष सहित न्यायाधीशों की कुल संख्या का जो दायरा है वो ग्यारह रखा गया है। हालाँकि देखिए इसमें मैं बोलना चाहूंगा ये पूरे पद भरे नहीं जाते, इसमें गैप रहता है, मैं पहले जैसे बता चुका हूँ। लेकिन उत्तराखंड हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों की कुल संख्या का जो दायरा है फाइनल वो ग्यारह है मैक्सिमम, ठीक है। तो ऑप्शन ये होना चाहिए इसका आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन गढ़वाल मंडल में नहीं है? तो इनमें से गढ़वाल मंडल में शामिल जिला कौन सा नहीं होगा? तो जो बागेश्वर है हमारा, ऑप्शन सी बागेश्वर हमारा कुमाऊं मंडल में, ठीक है। बाकी सभी गढ़वाल मंडल के जिले हैं। आपको मैं बता चुका हूँ गढ़वाल मंडल में आपके सात जनपद हैं और कुमाऊं मंडल में छह जनपद हैं, ठीक है। कुमाऊं जन मंडल के छह जनपद कौन कौन से हैं? तो ये है बागेश्वर, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, चंपावत, नैनीताल और उधम सिंह नगर। बाकी जो हमारे सात जिले हैं गढ़वाल मंडल के कौन कौन से हैं? देहरादून, हरिद्वार, टिहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी और एक कौन सा हो गया हमारा, ठीक है, चमोली। तो ये हमारे सात जनपद किसमें है? गढ़वाल मंडल में। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी को पता ही है। उत्तराखंड के जो पहले, जब हमारा उत्तराखंड राज्य अस्तित्व में आया तो पहले मुख्यमंत्री बनाए गए थे नित्यानंद स्वामी जी, ठीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर। लेकिन यही क्वेश्चन ही बनता है कि उत्तराखंड के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे, यानी कि चुनाव होने के बाद कौन बने थे? तो उत्तराखंड के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बनते हैं एन डी तिवारी, ठीक है। एकमात्र मुख्यमंत्री हैं एन डी तिवारी जी, जिन्होंने अपने पांच साल का कार्यकाल पूरा किया। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2008 के अंतर्गत पंचायतों में महिलाओं के आरक्षण की सीमा कितनी है? तो देखिए पंचायती राज का जो हमारा संशोधन आया था 2008 का, इसमें ये बोला गया कि पंचायती राज में भी महिलाओं को टोटल 50% रिजर्वेशन दिया जाए, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ आप समझते हैं? इसका मतलब, इसका मतलब यह होता है, मान लीजिए किसी जनपद है, मान लीजिए मेरा जनपद है देहरादून, देहरादून में पंचायत की कितनी सीटें हैं टोटल? 1000, ठीक है। तो उन 1000 सीटों में से 500 सीटें जो होंगी वो महिलाओं के लिए होंगी रिजर्व, यानी कि उसमें केवल महिला उम्मीदवार ही नॉमिनेशन कर सकते हैं, दावेदारी कर सकते हैं, पुरुष उसका फॉर्म नहीं भर पाएंगे वहां पे पंचायत में, ठीक है। बाकी 500 जो होंगे वो ओपन होंगे पुरुषों के लिए। ये होता है 50% रिजर्वेशन, ठीक है, सीटों में। समझ गए ना आप? कोई भी सीट मतलब ग्राम पंचायत की, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत तीनों में। मोनाल पक्षी किस ऊंचाई तक प्राप्त होते हैं? तो मोनाल पक्षी जो है हमारा राजकीय पक्षी है और ये पाए जाते हैं 8000 से 20,000 फीट की ऊंचाई पर, ठीक है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका।
ब्रह्म कमल किस देवता को चढ़ाया जाता है? देखिए ब्रह्म कमल वेरी इंपॉर्टेंट है। ब्रह्म कमल चढ़ता है हमारे भगवान शिव को, खासकर केदारनाथ वगैरह में और तुंगनाथ वगैरह में ब्रह्म कमल काफी चढ़ाया जाता है। 2001 में राज्य में कौन सा नया विभाग सृजित किया गया? तो 2001 में जो राज्य में नया सृजित विभाग है इसका नाम था सुराज भ्रष्टाचार उन्मूलन और जनसेवा विभाग, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर है इसमें। राज्य विधानसभा की पहली उपाध्यक्ष कौन थी? तो राज्य विधानसभा की पहली उपाध्यक्ष जो थी ये थी विजया बड़थ्वाल जी, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इसका। उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा कौन सी है? तो उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा है संस्कृत, ठीक है, ऑप्शन है। चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, मुझे बताओ संस्कृत को किस कब दूसरी राजभाषा के रूप में दर्ज किया गया। और हमारी जो मुख्य राजभाषा है वो हिंदी ही है, हम हिंदी भाषी प्रदेश में आते हैं, ठीक है, यानी कि ग्रुप क में रखा गया हमको। क वाले राज्य जो होते हैं, हमारी जो संविधान का मैंने आपको बताया था ना, जो कार्यालयी भाषा वाला टॉपिक कराया हिंदी में, वहाँ पे पता है क वर्ग के राज्य कौन है जहाँ पे केवल कामकाज हिंदी में होता है, तो उत्तराखंड में भी केवल हिंदी में होता है, ठीक है। फिर से क्वेश्चन अगला जो है हट गया, वो पता नहीं क्या क्वेश्चन था इसमें, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। क्षेत्रफल की दृष्टि से घटते क्रम में राज्य के जनपदों में सही क्रम क्या हो जाएगा? तो घटते क्रम में पूछ रहा है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं भैया सबसे ज्यादा क्षेत्रफल चमोली, चमोली के बाद आ जाएगा भैया उत्तरकाशी, यानी कि ऑप्शन सी होगा इसका, चमोली, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़, पौड़ी, नैनीताल, ठीक है, ये वाला क्रम बनेगा, ठीक है, चमोली, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़। आपको कप याद रखना है, कप, ठीक है, कप याद रखना है, इससे आपको चार जो बड़े क्षेत्रफल वाले जनपद है याद हो जाएंगे, C for Chamoli, U for Uttarkashi, P Pithoragarh, P Pauri, ठीक है, कप। राज्य की कुल पांच सभा लोक लोकसभा सीटों में से कितनी सीटें एससी के लिए आरक्षित हैं? तो उत्तराखंड राज्य में देखिए चौदह विधानसभा सीटों पर एक लोकसभा सीट है, ठीक है, फोर्टीन जो हमारी विधानसभा की सीट है ना, इस पे एक लोकसभा की सीट है। तो आपको पता है उत्तराखंड में टोटल लोकसभा की सीटें कितनी है? विधानसभा की सीटें सत्तर हैं और लोकसभा की इस पे पांच हो जाएंगी, चौदह पंचे सत्तर। इन पांच सीटों में से भी एक सीट रिजर्व है, ठीक है, किसके लिए? शेड्यूल कास्ट के लिए, जो कि अल्मोड़ा वाली सीट है, ठीक है, तो ऑप्शन नहीं हो जाएगा इसका आंसर। उत्तराखंड के पहले राज्यपाल कौन थे? तो उत्तराखंड के प्रथम जो राज्यपाल थे इनका नाम था सुरजीत सिंह बरनाला, ठीक है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल राज्यपाल कौन थी, क्वेश्चन बनेगा। तो पहली महिला राज्यपाल थी हमारी मार्गरेट अल्वा, ठीक है, ये भी क्वेश्चन बन जाता है, इसको नोट कर लेंगे, मार्गरेट अल्वा। और दूसरी महिला राज्यपाल अगर पूछा जाएगा तो फिर हमारी बेबी रानी मौर्य, ठीक है, तो बेबी रानी मौर्य ने इस्तीफा दिया और वर्तमान में आपको पता ही है उत्तराखंड राज्य के जो हमारे राज्यपाल हैं वो हमारे बहुत ही अनुभवी एक व्यक्ति हैं, ठीक है, बहुत प्रशासनिक कार्यों का उनको अनुभव है। बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में कौन है अभी वर्तमान समय में उत्तराखंड राज्य के गवर्नर। राज्य सेवा में एस सी, एस टी और ओबीसी का रिजर्वेशन कितना होता है क्रमशः? तो देखिए राज्य सेवाओं में जो S C, S T, OBC का रिजर्वेशन है तो एस सी शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जाति को रिजर्वेशन है उन्नीस प्रतिशत, ठीक है। शेड्यूल ट्राइब यानी कि जनजाति को जो रिजर्वेशन है भैया वो कितना है, जनजाति का आरक्षण है चार प्रतिशत।
ठीक है। और वहीं ओबीसी का जो आरक्षण है राज्य में, ओबीसी को मिलता है टोटल फोर्टीन परसेंट का रिजर्वेशन, ठीक है, जबकि सेंट्रल में देखा जाए तो ट्वेंटी सेवन परसेंट है ओबीसी का, ठीक है, यहाँ पे कम है। तो फोर्टीन फोर नाइनटीन, तो किसमें है ये आपका, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर आपका उन्नीस चार चौदह, ऑप्शन ए। राज्य सेवा में स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों और राज्य आंदोलनकारियों को आरक्षण दिया गया। देखिए राज्य आंदोलनकारी वाला जो आरक्षण है वो तो समाप्त कर दिया गया अभी, लेकिन जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होते हैं, डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर, जिसको डी एफ एफ कहा जाता है, ठीक है, तो डी एफ एफ का जो यहाँ पे रिजर्वेशन है वो कोटा है भैया कितना आपका, दो प्रतिशत का, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसमें, ये केवल ये दो प्रतिशत डी एफ एफ का। रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर जिले कब बने थे? तो देखिए रुद्रप्रयाग, बागेश्वर और चंपावत जिले बने थे कब? उन्नीस सौ सतानवे में, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर जाएगा नाइनटीन नाइनटी सेवन में। आप सभी को पता है पहला जो जनपद था उत्तराखंड राज्य का वो था हमारा कुमाऊं जनपद, जो कि अठारह सौ पंद्रह में बना था, ठीक है, और उसके बाद पौड़ी जनपद बनता है अठारह सौ उनतालीस में। ऐसे ही फिर हमारा कौन सा जनपद बनता है, अठारह सौ इक्यानवे में अलग हो जाता है नैनीताल और अल्मोड़ा, ठीक है, एटीन नाइन्टी वन में, ठीक है। और ऐसे फिर हम आगे जैसे बढ़ेंगे तो फिर टिहरी जनपद जब हमारा बनेगा कब बनता है वो नाइनटीन फोर्टी नाइन में, ठीक है। और चंपावत, माफ कीजिए चमोली, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी बनते हैं उन्नीस सौ साठ में, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है वर्ष। राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब से लागू है? तो देखिए जो राज्य में राजस्व है, राजस्व जो हमारा निरीक्षक उपनिरीक्षक होता है, पटवारी जिसको बोलते हैं, पटवारी को पुलिस का काम भी करना पड़ता है ग्रामीण क्षेत्रों में, ठीक है। जैसे कोई भी दंगा फसाद हो जाता है, कुछ भी लड़ाई झगड़ा या मारपीट, तो वहाँ पे पुलिस का काम भी करते हैं। और ये राजस्व पुलिस व्यवस्था राज्य में लागू है एटीन सेवेंटी फोर से, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। किस जिले में सर्वाधिक गांव है? तो राज्य के हमारे पौड़ी जनपद में सर्वाधिक गांव है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका, पौड़ी गढ़वाल में। ग्राम पंचायतें भी सर्व सबसे ज्यादा यहीं पे है। गढ़वाल मंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए गढ़वाल मंडल इसका जो मुख्यालय है वो है कहाँ पे, ऑप्शन इसका हो जाएगा पौड़ी सी, ठीक है। और आपको पता ही है गढ़वाल मंडल में एक कमिश्नर होता है, मुख्य आयुक्त बोलते हैं जिसको, मंडल कमिश्नर। निम्न जिलों में तहसीलों में कौन सुमेलित नहीं है? फिर से नहीं है पूछ रहा है, देखिए टिहरी घनसाली, ठीक है, तो टिहरी जो है हमारा वो बिल्कुल सही है, घनसाली में ही, घनसाली टिहरी में ही है। विकासनगर देहरादून में बिल्कुल सही है। मोरी चमोली में नहीं है, गलत है। बेरीनाग पिथौरागढ़ में सही है। तो मोरी जो है ये उत्तरकाशी में है, ठीक है, तो ऑप्शन सी इसमें गलत हो जाएगा। मोरी कहाँ पे है? उत्तरकाशी में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न जिलों और ब्लॉकों में कौन सा सुमेलित नहीं है? फिर से नहीं है बन रहा है। सल्ट जो है अल्मोड़ा में सही है, गरुड़ जो है हरिद्वार में नहीं है, गलत हो गया। पुरोला उत्तरकाशी में सही है, थराली चमोली में है। और जो गरुड़ है ना, गरुड़ आपकी बागेश्वर में है, ठीक है, बागेश्वर, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर, बागेश्वर में है।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न जिलों में से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला जो हो जाएगा वो हो जाएगा हरिद्वार, ठीक है। दिए गए जिलों में वैसे तो उत्तराखंड राज्य का सबसे ज्यादा क्षेत्रफल वाला जिला चमोली है, लेकिन चमोली तो अभी ऑप्शन में है ही नहीं ना, तो यहाँ पे पूछ रहा है इन दिए गए विकल्पों में सबसे बड़ा जनपद कौन सा है क्षेत्रफल में, तो हरिद्वार ही होगा। इनमें से उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? देखिए क्वेश्चन बन गया, तो पहली महिला राज्यपाल थी हमारी कौन? Margaret Alva, option C. इनका टेन्योर बताइए, चलिए मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए मार्गरेट अल्वा कब से कब तक हमारी गवर्नर रही थी उत्तराखंड राज्य की, कमेंट कीजिए। राज्य लोक सेवा आयोग अपनी कार्यों की वार्षिक रिपोर्ट किसको देता है? तो देखिए हमारे जो राज्य लोक सेवा आयोग हरिद्वार, इसमें एक अध्यक्ष होता है, आपको पता ही है, और ये टोटल अपना जो प्रतिवेदन है साल भर का किसको देते हैं? राज्य के राज्यपाल को, ठीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, राज्यपाल को रिपोर्ट सौंपते हैं। उत्तराखंड मंत्री परिषद में अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? आप सभी को पता है संविधान में हमारा एक आर्टिकल है जिसके तहत ये बोला गया कि टोटल जो हमारी सीटें होंगी उसके पंद्रह प्रतिशत से अधिक का मंत्रिमंडल नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि मान लीजिए किसी राज्य में विधानसभा की सौ सीटें हैं तो वहां पर केवल पंद्रह ही लोग क्या बन सकते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर वगैरह बन सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। अब उत्तराखंड में सत्तर है तो सत्तर का अगर पंद्रह परसेंट में निकालता हूँ तो कितना हो जाता है, लगभग लगभग कितना हो जाता है, देखिए पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, यानी कि दस दशमलव पाँच हो जाएगा ये, लगभग ग्यारह हो जाता है, ठीक है। तो उत्तराखंड में अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? ग्यारह हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते, ठीक है। मुख्यमंत्री सहित बारह हो जाएंगे, ऑप्शन बी होना चाहिए। ग्यारह तो मंत्री हो सकते हैं ना, एक मुख्यमंत्री हो जाएगा चीफ मिनिस्टर इसमें, तो टोटल बारह हो जाते हैं, वैसे तो ग्यारह होना चाहिए। अब मुख्यमंत्री भी तो एक मंत्री होता है ना, उसके पास भी बहुत से विभाग होते हैं, कार्मिक और पेंशन विभाग, गृह विभाग उत्तराखंड में मुख्यमंत्री स्वयं ही लेते हैं, अलग से गृह मंत्री थोड़ी बनता है हमारा, देखा होगा आपने। तो कुल मिला के देखा जाए तो इसमें बारह सही आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो अनुसूचित जनजाति के लिए जो सीटें हैं वो दो हैं, ठीक है। एक तो हमारी कौन सी है, नानक मत्ता की सीट है, नानक मत्ता उधम सिंह नगर वाली, और एक हमारी है कौन सी, एक हमारी चक्राता की, ठीक है। तो नानक मत्ता और चक्राता दो सीटें हैं जो कि शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्व है विधानसभा में। उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? देखिए प्रेसिडेंशियल रूल लगा था यहाँ पे, जब किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र फेल हो जाता है तो उसमें लगता है हमारा राष्ट्रपति शासन। कौन से आर्टिकल में बोला गया ये? तीन सौ छप्पन में, ठीक है, अनुच्छेद। तो यहाँ पर जो उत्तराखंड में लगा था वो सत्ताईस मार्च दो हज़ार सोलह को लगा था, ठीक है। बहुत बारी क्वेश्चन बना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड के पहले पुलिस महानिदेशक कौन थे? तो पहले पुलिस महानिदेशक, देखिए डीजीपी बोला जाता है इनको, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। पहले हमारे जो थे वो थे ऑप्शन डी हो जाएगा, अशोक कांत सरंग, ठीक है। वर्तमान में भी हमारे कौन है? अशोक कुमार जी हैं। कौन है? अशोक कुमार जी हैं अभी वर्तमान में भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड में कितने विकास खंड हैं? देखिए क्वेश्चन बनता है कई बार, तो उत्तराखंड में कितने विकास खंड है अभी? 95, ठीक है, पिचानवे, ऑप्शन बी हो जाएगा।
उत्तराखंड का राजकीय खेल कौन सा है? तो हमारे देखिए राजकीय खेल जो है वो फुटबॉल है, ठीक है। और फुटबॉल को राजकीय खेल कब घोषित किया गया था? तो 2011 क्वेश्चन भी कई बार बनता है, उत्तराखंड में फुटबॉल को राजकीय खेल कब घोषित किया गया था, ठीक है, तो 2011। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा सत्य नहीं है? फिर से पूछता है कि गलत कथन कौन सा है। उत्तराखंड का राज्य वृक्ष बुरांश सही है। उत्तराखंड का राजकीय खेल बैडमिंटन गलत है। उत्तराखंड का राजकीय पक्षी मोनाल कस्तूरी मृग सही है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसमें, ठीक है। आपको पता है उत्तराखंड का राजकीय खेल क्या है? वो फुटबॉल है, ऊपर बात कर चुके हैं। उत्तराखंड में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा की टोटल हमारी पांच सीटें हैं, ठीक है, जिसमें से एक सीट रिजर्व में बता चुका हूँ, अल्मोड़ा वाली सीट, ठीक है। उत्तराखंड में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो देखिए राज्यसभा जो मेंबर चुने जाते हैं उत्तराखंड से वो मात्र तीन होते हैं, ठीक है, तीन राज्यसभा के मेंबर तीन होते हैं, ये मनोनीत होते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके लिए कोई इलेक्शन नहीं होता, जबकि लोकसभा सीटों के लिए प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, मतलब चुने जाते हैं, ये ऐसा नहीं है कि इसका भी एक निर्वाचन मेथड होता है, तो लेकिन चुने जाते हैं, ठीक है। अगला देखिए, कुमाऊं मंडल के कितने जनपद गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप सभी को पता ही है, ये उत्तराखंड का मैप है भाई, ठीक है। तो उत्तराखंड के मैप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ये बताना है कि देखिए ये गढ़वाल है, ये कुमाऊं है, ठीक है, ये गढ़वाल हो जाता है, इससे मैं कुमाऊं, तो गढ़वाल कुमाऊं कुमाऊं मंडल के कितने ऐसे जनपद है जो गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं? क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भैया वो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, तीन जनपद, तीन जनपद ऐसे हैं, नहीं चार जनपद होगा, ठीक है, चार जनपद जो हैं कुमाऊं मंडल के वो गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं, ठीक है, चार जनपद होगा। कौन कौन से चार जनपद है बताइए फिर आप, चार जनपद कौन कौन से होंगे? तो इसमें देखिए सबसे पहले आ जाएगा कौन सा, पिथौरागढ़ जनपद और बागेश्वर हो गया, ठीक है, अल्मोड़ा हो गया और नैनीताल हो गया। नैनीताल भैया हमारा पौड़ी को टच करता है, अल्मोड़ा आपका चमोली और पौड़ी दोनों को टच करता है, बागेश्वर और पिथौरागढ़ केवल चमोली को टच करते हैं, ठीक है। तो ये चार जनपद हैं जो कि गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं, ठीक हो गया, चार जनपद हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उत्तराखंड के पहले मुख्य सचिव कौन थे? तो उत्तराखंड के पहले जो मुख्य सचिव थे, राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, कौन थे वो? अजय विक्रम सिंह, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा, अजय विक्रम सिंह। नेक्स्ट देखिए, राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है, तो राज्य के महाधिवक्ता जो होते हैं एडवोकेट जनरल, उसको कौन नियुक्त करता है? तो उसको नियुक्त करते हैं राज्य के राज्यपाल, ठीक है। और राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत वो कितने भी समय तक बने रह सकते हैं, कोई टेन्योर नहीं होता उनका, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। जैसे महान्यायवादी होता है ना, वही सीन होता है यहाँ पे सीन, ठीक है। कौशिक कमेटी का गठन कब हुआ था? तो देखिए कौशिक कमेटी हमारी आपको पता ही है उत्तराखंड निर्माण के संबंध में ये, और ये बनी थी उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1994 में, ठीक है। तो ये थी कौशिक कमेटी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो अध्याय दो के जितने भी क्वेश्चन है आई थिंक यहीं पे समाप्त हो रहे हैं, ठीक है। बट अभी भी कुछ की पॉइंट है जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं बोलूँगा कि आपको ये टॉपिक क्लियर करना चाहिए, तब जाके एमसीक्यूज अच्छे से याद हो जाएंगे। टॉपिक क्लियर करने के लिए आपको पता है मैंने क्या बताया, परीक्षावाणी महाकुंभ करके एक सीरीज है जो कि हमने आज से लगभग चार तीन चार महीने चार पाँच महीने पहले अक्टूबर के टाइम पे दिया था आपको, कनिष्ठ सहायक एग्जाम से पहले। तो इसमें परीक्षावाणी चैप्टर वाइज हमने पूरी क्लियर करवाई है, ठीक है। और एमसीक्यू से आपको अगर ये एक साथ करेंगे ना, आप पहले टॉपिक देखेंगे फिर एमसीक्यूज लगाएंगे, तो आप मान के चलो परीक्षावाणी फिर आप भूलेंगे ही नहीं। बाकी देखिए कुछ एडिशनल फैक्ट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ जो कि इस टेस्ट में जो अभी हमने देखा उत्तराखंड परीक्षावाणी ज्ञान गंगा एमसीक्यू सीरीज पार्ट वन में, तो लगभग सभी क्वेश्चन कर लिया हमने। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ, जैसे कि राज्य पुष्प पूछ लेता हो, ठीक है। तो राज्य पुष्प में आपका पूछ लेता है कि इसका जो वानस्पतिक नाम है वो क्या है। तो ब्रह्म कमल का वानस्पतिक नाम होता है सोसोरिया अब अबेलवेलेटा और ऐसे टेरेसी कुल का ही पौधा होता है। ऐसे मैं बात करूं, देखिए आपका राज्य पक्षी जो है मोनाल, मोनाल का जो हमारा वैज्ञानिक नाम है वो है क्या, लोफोफोरस इम्पीजेनस। ऐसे हम बात करें जो हमारे कस्तूरी मृग है, कस्तूरी मृग का वैज्ञानिक नाम है मास्कस काइसोगास्टर, हिमालयन मस्क डियर भी इसको कहा जाता है, ध्यान रखेंगे हिमालयन मस्क डियर, ठीक है। और उसके बाद हम बात करें देखिए अगला जो है राज्य वृक्ष बुरांस, बुरांस का जो वानस्पतिक नाम है रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये एक पर्वतीय वृक्ष होता है और ऐसे बहुत कम लोगों को पता है। उत्तराखंड का जो राजकीय फल है वो है काफल, काफल, काफल का सीजन आ रहा है भैया, काफल पाको मैनी चाको, आवाज सुनाई देगी जंगल में। अब काफल का जो वैज्ञानिक नाम है वो है मायरिका सेपिडा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बाकी देखिए आप सभी को पता ही है दोस्तों, उत्तराखंड में भी देखिए हमारी जो है शासन प्रशासन की संसदात्मक प्रणाली लागू होती है। तीन अंग हैं इसके, कार्यपालिका, विधानमंडल और हमारा हाईकोर्ट, न्यायपालिका, ठीक है, वही सेम चीज है। बाकी इसके अलावा आपको पता ही है कुमाऊं का पहला जनपद बता चुका हूं मैं आपको, अठारह सौ पंद्रह में जनपद कुमाऊं था ये। ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल वाली सीरीज देखेंगे समझ में आ जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा देखिए महाधिवक्ता होता है हमारा, ठीक है। महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन से अनुच्छेद में बोली गई, तो एक सौ पैंसठ में बोली गई है। तो राज्यपाल करते हैं, अभी हमने डिस्कस किया ऊपर, ध्यान रखेंगे। इसमें महाधिवक्ता बनने के लिए दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए उसको लॉ का, ठीक है, कम से कम दस साल का होना चाहिए। क्वेश्चन बनता भी है, कई बार बना है क्वेश्चन, ठीक है। बाकी इसके अलावा देखिए अन्य क्वेश्चन क्या बन सकता है यहाँ से, कि आपकी विधानसभा से क्वेश्चन बन सकता है। पहली जो हमारी विधानसभा थी, पहली तो अंतरिम विधानसभा देख लो, जब राज्य बना होगा नौ नवंबर दो हज़ार को, तो अंतरिम विधानसभा बनी थी। तभी मैं बोला पूरा लेसन देख लेना, लेकिन कुछ की पॉइंट देख लो जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सन दो हज़ार में जब अंतरिम विधानसभा बनी थी तो उसमें इकतीस विधायक थे उत्तराखंड की विधानसभा में। लेकिन बाद में क्या हुआ, हमारा जो विधायक थे इसमें से एक विधायक का मतलब हमारा कम हो जाता है, ठीक है, ये क्वेश्चन बना भी है। तो अंतरिम विधानसभा में विधायकों की संख्या तीस रह गई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
तीस रह गए थे, क्योंकि एक विधान परिषद का था तो विधान परिषद का कार्यकाल खत्म हो गया था, तो तीस ही रह गए थे इसमें। और इसके बाद हमारे पहले मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी बनते हैं, सुरजीत सिंह भडाना पहले हमारे राज्यपाल बनते हैं। और वहीं बात करते हैं जो राज्य का पहला चुनाव होता है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। पहला कोई भी चीज़ है, चुनाव है, कोई भी चीज़ हो, महत्वपूर्ण होता है इवेंट। तो पहले चुनाव राज्य में हुए थे चौदह फरवरी दो हज़ार दो को, फोर्टीन फरवरी दो हज़ार दो को हुए थे, ठीक है, पहले चुनाव, आम चुनाव उत्तराखंड में। इसमें देखिए कांग्रेस को छत्तीस सीटें मिली, भाजपा को उन्नीस सीटें मिली, बसपा को सात मिली इसमें, यूकेडी को भी इसमें सीट मिलती है चार, और राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी को भी एक मिलती है, तीन चार सीटें निर्दलीय ले जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी जो पहली निर्वाचित विधानसभा थी तो छत्तीस हमारा बहुमत होता है, आपको पता है सत्तर सीटें हैं, सत्तर का जो आधा होता है प्लस वन सीट होती है इसमें, ठीक है। तो सत्तर का आधा पैंतीस धन एक, छत्तीस सीट में कोई भी पार्टी मेजोरिटी बनाकर यहाँ पे अपनी सरकार बना सकती है। तो कांग्रेस की सरकार बनी और हमारे राज्य के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बनते हैं एन डी तिवारी, नारायण दत्त तिवारी। अब तिवारी जी के नाम पे भी दो रिकॉर्ड हो गए भाई, क्या रिकॉर्ड हो गए? एन डी तिवारी भी वो मुख्यमंत्री बन गए जो दो राज्यों के मुख्यमंत्री रहे, यूपी एंड उत्तराखंड के, ठीक है। यूपी के भी मुख्यमंत्री रहे एन डी तिवारी और उत्तराखंड के भी मुख्यमंत्री रहे, ध्यान रखेंगे। यशपाल आर्य जो थे वो पहले विधानसभा अध्यक्ष थे, वर्तमान में भी जो अभी चुनाव जीते हैं कांग्रेस से यशपाल आर्य, ये विधानसभा पहली विधानसभा के अध्यक्ष थे, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। इसके बाद हम आ जाते हैं दोस्तों, बाकी इसमें हमने लगभग पूरा डिस्कस कर लिया जो हमारा टॉपिक है उत्तराखंड का राजनीतिक एवं प्रशासनिक ढांचा वाला। बाकी उत्तराखंड में भी देखिए जो है सत्ता का विकेंद्रीकरण होता है, हमारे यहाँ पे भी पंचायती राज है, पंचायती राज के भी हमारे यहाँ पे तीन स्टेप में ही है दोस्तों, जैसा कि त्रिस्तरीय है। सबसे नीचे ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के ऊपर हमारी खंड समिति होती है या जिसको हम बोलते हैं क्षेत्र पंचायत, और सबसे ऊपर होता है हमारा जिला पंचायत, ठीक है, आप सभी को पता ही है। इसमें हमारा प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, आप सभी को पता होना चाहिए। और यहाँ पर हमारा सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है कि पंचायती राज में 2008 में क्या किया गया, महिलाओं का रिजर्वेशन हमारा 50% किया गया। अब क्वेश्चन एक ये भी बना था यहाँ से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए, जब पंचायती राज में 50% रिजर्वेशन किया गया था उस समय महिलाओं के लिए, उस समय राज्य के सीएम कौन थे? तो उस समय जो राज्य के सीएम थे ये बीसी खंडूरी जी थे, ठीक है, मेजर जनरल भुवन चंद्र खंडूरी थे, इनके टाइम पीरियड पे ये संशोधन हुआ था, ठीक है, ये भी क्वेश्चन बन जाता है, है ना। बाकी अन्य हमने सभी बातें यहाँ पे क्लियर कर ली दोस्तों। बाकी नगर निकाय प्रणाली भी हमारे यहाँ पे है। उत्तराखंड में स्वायत्त नगर प्रणाली कब शुरू हुई, ये क्वेश्चन बनता है, ये एक नोट कर लो आप। उत्तराखंड में स्वायत्त नगर प्रणाली, स्वायत्त नगर प्रणाली की शुरुआत हुई थी उत्तराखंड में 1916 में। क्वेश्चन भी बना है इसलिए मैं आपको याद कर लो बोल रहा हूँ। 1916 में संयुक्त प्रांत टाउन एरिया अधिवेशन अधिनियम था 1916 का, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बाकी उन्नीस सौ तिरानवे में आपको बताइए सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट आता है नगर पंचायतों के लिए। उत्तराखंड में भी आपका नगर निगम, ठीक है, नगर निगम, और इसके अलावा उसके ऊपर होती है हमारी नगर पालिका, ठीक है, और उसके ऊपर होती है हमारे नगर पंचायत, माफ कीजिएगा, सबसे पहले सबसे ऊपर होता है नगर निगम, फिर नगर पंचायत और सबसे नीचे होती है हमारी नगर पंचायत, ठीक है। ये क्रम होता है। जैसे ग्राम पंचायत सबसे छोटी होती है, ऐसे नगर पंचायत सबसे छोटी होती है। फिर खंड पंचायत के स्तर की हमारी नगर पालिका मान लो आप, फिर नगर निगम जो होता है सबसे बड़ा होता है। नगर निगम कितने हैं? नौ है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है। रिसेंटली कौन सा बना है? श्रीनगर बना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और एक क्वेश्चन और बन सकता है नगर पंचायत से, इसको आपने नोट करना है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसलिए डिस्कस कर लेते हैं। राज्य में जो नगर पंचायतें हैं ना, इनमें से तीन नगर पंचायतों में चुनाव नहीं होते भाई। राज्य के तीन नगर पंचायतें ऐसी हैं जिनमें चुनाव नहीं होते। कौन कौन सी है ये? आपकी बद्रीनाथ, केदारनाथ और गंगोत्री। यहाँ पे चुनाव नहीं होते, यहाँ पे क्या होता है? मनोनीत होता है, निर्विरोध चुना जाता है, ठीक है। तो ये भी आपने नोट करना है। तो दोस्तों आज हमारा परीक्षावाणी ज्ञान गंगा एमसीक्यू सीरीज का पार्ट वन, यहाँ पर हमने चैप्टर टू क्लोज कर दिया है। उत्तराखंड का प्रशासनिक एवं राजनीतिक ढांचे से जितने भी महत्वपूर्ण एमसीक्यूज बनते हैं एग्जाम में, वो हमने क्लियर कर लिए। और जिन लोगों ने परीक्षावाणी महाकुंभ का ये टॉपिक नहीं देखा है, आप टॉपिक भी देखिए पहले और उसके साथ ये एमसीक्यूज लगाए तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ये मैं आपको बोलना चाहता हूँ, ठीक है। और बाकी जल्दी मिलेंगे दोस्तों आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप लोग अच्छे से स्टडी करें। जो भी यहाँ पे प्रैक्टिस सेट या जो भी टेस्ट सीरीज और फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं, सामान्य विज्ञान की क्लास चल रही है, तो सभी जो क्लासेज हैं उनको फॉलो करो आप, ठीक है। बाकी इस वाले परीक्षावाणी सीरीज में अगर आपको लगता है किसी क्वेश्चन में कोई गलती हुई है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। नेक्स्ट वाले जो पार्ट आएगा, नेक्स्ट पार्ट में मैं इसको सही कर दूंगा, ठीक है। तो thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें, अच्छे से अपनी स्टडी करें। जय हिंद, जय देवभूमि।